स्वागत है आप सभी का GTV India News पर। आज इसी शख्सियत का जो उत्तर प्रदेश की सियासत में किसी परिचय की मोहताज नहीं है। उत्तर प्रदेश की विधानसभा में लंबे समय तक वह सदस्य रहे। इसके अलावा वर्तमान समय में वह लोकसभा के सदस्य हैं। हम बात कर रहे हैं रामपुर के सांसद Aazam khan की, जो Samajwadi Party के कद्दावर नेता हैं और Samajwadi Party में उनकी गिनती अग्रिम पंक्ति के नेताओं में होती है। Aazam khan ने 1974 में Aligarh मुस्लिम विश्वविद्यालय से लॉ की परीक्षा पास की और उसके बाद 1980 में वह जनता दल सेकुलर के टिकट पर रामपुर विधानसभा क्षेत्र से विधायक चुने गए। इसके बाद वह 1980 में विधायक चुने जाने के बाद 1985 में दूसरी बार विधायक चुने गए, 1989 में तीसरी बार विधायक चुने गए और 1989 में वह जब प्रदेश सरकार में 1989 से 1991 तक प्रदेश सरकार में मंत्री भी रहे। इसके अलावा बात करें उन्नीस सौ बानवे में जब Samajwadi Party का गठन हुआ तो Samajwadi Party के गठन के बाद उन्नीस सौ तिरानवे में वह Samajwadi Party के टिकट पर रामपुर क्षेत्र से विधायक चुने गए। आपको बता दें कि Aazam khan रामपुर क्षेत्र से नौ बार विधायक चुने गए और लंबे समय तक उनका, उन्होंने रामपुर विधानसभा क्षेत्र का प्रतिनिधित्व किया। वर्तमान समय में भी उनकी पत्नी तंजीम फातिमा यहाँ से विधायक हैं। तो उन्नीस सौ तिरानवे में जब Samajwadi Party का गठन हुआ उन्नीस सौ बानवे में, तो उन्नीस सौ तिरानवे में जब विधानसभा चुनाव हुए तो Aazam khan Samajwadi Party के टिकट पर रामपुर विधानसभा क्षेत्र से विधायक चुने गए और उन्नीस सौ तिरानवे में वह प्रदेश सरकार में मंत्री भी बने। इसके बाद उन्नीस सौ छियानवे में उन्हें राज्यसभा भेज दिया गया और 2002 तक वह राज्यसभा के सदस्य रहे। 2002 में फिर विधानसभा चुनाव में वह विधायक बने और 2003 से 7 तक प्रदेश सरकार में फिर मंत्री बने, कैबिनेट मंत्री वह रहे। इसके बाद 2002 में 2007 के विधानसभा चुनाव में वह Samajwadi Party की टिकट पर विधायक बने और विधायक रहते हुए 2009 में जयाप्रदा ठाकुर अमर सिंह एवं कल्याण सिंह मामले में कई मामलों को लेकर वह Samajwadi Party से नाराज हो गए। उस समय वह Samajwadi Party के राष्ट्रीय महासचिव थे। उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया, जिसके बाद Samajwadi Party के राष्ट्रीय अध्यक्ष मुलायम सिंह यादव ने 24 मई 2009 को उनका 6 वर्ष के लिए पार्टी से निलंबन कर दिया। हालांकि उनका निलंबन 4 दिसंबर 2010 को Samajwadi Party के राष्ट्रीय अध्यक्ष मुलायम सिंह यादव के द्वारा रद्द कर दिया गया, जिसके बाद 2012 के विधानसभा चुनाव में वह फिर Samajwadi Party के टिकट पर चुनाव लड़े और Samajwadi Party की सरकार प्रदेश में बनी। अखिलेश यादव के नेतृत्व में सरकार बनी, जिसमें कई विभाग उन पर कई मुख्य विभाग रहे, जिसमें नगर विकास मंत्रालय जैसे अहम विभागों के वह मंत्री रहे और प्रदेश के मिनी मुख्यमंत्री Aazam khan कहे जाने लगे। हालांकि उसी बीच परिवार में विवाद हुआ, उसमें भी जो Aazam khan का रोल था परिवार को एकजुट करने में, हालांकि उसमें वह सफल नहीं हुए, लेकिन अखिलेश यादव और शिवपाल के बीच जो दूरी बनी उसको भी वह कम करना चाहते थे, लेकिन इसमें उन्हें सफलता नहीं मिली। 2017 के फिर विधानसभा चुनाव हुए। 2017 में फिर वह अपनी परंपरागत सीट रामपुर सीट से विधायक बने।
वहीं उनके पुत्र को Samajwadi Party ने सवार विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ा है। Abdullah आजम उनके पुत्र हैं। सवार विधानसभा क्षेत्र से वह विधायक चुने गए 2017 में। इसके बाद 2019 के लोकसभा चुनाव में Samajwadi Party ने Aazam khan को रामपुर लोकसभा क्षेत्र से संसदीय चुनाव में उतारा और इस चुनाव में भी उन्होंने Samajwadi Party के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव को निराश नहीं किया और जीत दर्ज करने में कामयाब हुए। हालांकि इस चुनाव में Samajwadi Party के मात्र पांच सांसद चुनाव में जीत दर्ज करने में कामयाब रहे, जिनमें खुद Samajwadi Party के संस्थापक मुलायम सिंह यादव संरक्षक और Samajwadi Party के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव, एस टी हसन मुरादाबाद से सांसद चुने गए, संभल से शफीकुर रहमान बक्र और रामपुर से Aazam khan सांसद चुने गए। बसपा और सपा के गठबंधन में यह तीनों यह पांच सीट Samajwadi Party के लोकसभा सांसद चुने गए, उनमें एक Aazam khan भी थे। इसके चलते वहीं वह प्रदेश में योगी सरकार के निशाने पर आ गए और योगी सरकार में उन पर लगभग 80 मुकदमे दर्ज हुए, जिसके चलते वह आज भी जिला कारागार जेल जेल में बंद है। वहीं बात करें जब उनकी सीट 2019 में लोकसभा सांसद चुने जाने के बाद रिक्त हुई तो Samajwadi Party ने उनकी पत्नी डॉक्टर तंजीम फातिमा, जो पूर्व में Samajwadi Party की Rajya Sabha सदस्य भी रही हैं, उनको इस सीट से चुनावी मैदान में उतारा और इस बार भी प्रदेश में योगी सरकार होते हुए भी डॉक्टर तंजीम फातिमा ने बड़े अंतर से जीत दर्ज की और रामपुर जो विधानसभा क्षेत्र है उस पर अपना जो उनकी पकड़ है उसका एहसास प्रदेश और देश के दिग्गज नेताओं को कराया। आपको बता दें कि Aazam khan प्रदेश की विधानसभा में रामपुर क्षेत्र का प्रतिनिधित्व नौ बार कर चुके हैं। वहीं उनकी पत्नी वर्तमान समय में विधायक है। इसके अलावा वह एक बार Rajya Sabha सांसद रहे और एक बार अब वर्तमान समय में वह लोकसभा सांसद हैं। वहीं उनके पुत्र सवार विधानसभा क्षेत्र से विधायक हैं और उनकी पत्नी रामपुर विधानसभा क्षेत्र से विधायक है। तो उनका बड़ा प्रभाव मुस्लिम मतदाताओं में भी माना जाता है। प्रदेश के मुस्लिम चेहरे Samajwadi Party के बड़े मुस्लिम चेहरों में उनकी गिनती होती है और Samajwadi Party मुस्लिम वोटरों को लुभाने के लिए Aazam khan का इस्तेमाल करती रही है। तो हम आपको बता दें, वर्तमान समय में जो स्थिति है, Aazam khan की तबीयत भी ठीक नहीं और वह भी मुकदमों के चलते जेल में बंद हैं। तो अब चर्चा यह है कि उनकी जो पुत्र वधु है उसको चुनावी मैदान में उतारा जा सकता है। हालांकि इसमें कितनी सच्चाई है और Samajwadi Party क्या फैसला लेती है यह तो आने वाले समय में ही पता चलेगा कि Samajwadi Party अपने Aazam khan पर विश्वास जताती है, उनके परिवार के किसी सदस्य को टिकट देती है। इसके अलावा Aazam khan का प्रभाव आसपास के जिलों में भी माना जाता है और बड़े मुस्लिम चेहरे हैं, जैसे कि हम आपको पहले भी बता चुके हैं। इसके अलावा हम अन्य Samajwadi Party के नेताओं के बारे में या अन्य पार्टियों के नेताओं के बारे में भी बताएंगे जो प्रदेश की कद्दावर राजनेता हैं, जिसमें लक्ष्मीकांत वाजपेयी जो लंबे समय तक मेरठ विधानसभा क्षेत्र से विधायक रहे, उनके बारे में भी आपको अगली वीडियो में बताएंगे। इसके लिए अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वहीं अगर आप हमारी वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारा फेसबुक पेज भी लाइक कर लें और अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई तो कृपया इसको शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना।